नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the medicine expert में। तो दोस्तों, आज के इस जानकारी में हम आपको बताएंगे यौन रोग की की प्रॉब्लम अगर आपके अंदर है, कौन से सिम्टम पे कौन सी दवा लेनी चाहिए, इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले onosmodium onosmodium मेडिसिन है, homeopathic medicine है, बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। इसके क्या परिचय हैं उसके बारे में जानते हैं और ये दवा किन किन सिम्टम में काम करती है, किन किन लक्षणों पर काम करती है। तो इसके जो परिचय हैं इस दवा के, होम्योपैथिक चिकित्सा के मुताबिक onosmodium औषधि को स्त्री पुरुष दोनों में ही संभोग करने की ताकत को बढ़ाती है। इसके अलावा onosmodium औषधि को स्नायु के दर्द में, आधे सिर के दर्द में इस्तेमाल करने से लाभ होता है। ठीक है, नींद में संबंधी, नींद में अगर आपको नींद नहीं आती है तो इस दवा को ले सकते हैं। सिर से संबंधित, माथे आधा सिर का दर्द हो रहा है तो इस दवा को ले सकते हैं। स्त्री रोग से संबंधित, स्त्री रोग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, आपको आपको सेक्स करने में मन नहीं लग रहा है, ठीक है, या आप, आपका आप स्त्री हैं तो आपको अपने पति के पास जाने में दिक्कतें आ रही हैं, सेक्स प्रॉब्लम कमज़ोर हो गया है, उससे संबंधित <clears throat> इस दवा के दवा को यूज कर सकते हैं। छाती में दर्द हो रहा है, आँख से संबंधित लक्षण है, गले से संबंधित लक्षण है, बाहरी अंगों से संबंधित लक्षण है, तो इस दवा को यूज कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा दोस्तों इसमें यह दवा किस प्रॉब्लम में यूज होती है, पुरुष रोग से संबंधित लक्षणें। ठीक है, पुरुष रोग से संबंधित लक्षण जैसे रोगी को हर समय यौन उत्तेजना होती रहती है, लेकिन रोगी का वीर्य संभोग क्रिया के समय बहुत ही जल्दी निकल जाता है। यानी आपके अंदर स्टेमिना तो होती है, लेकिन जैसे ही आप संभोग क्रिया करना चालू करते हैं तो आपका वीर्य निकल जाता है। ऐसी स्थिति में दोस्तों आप क्या करोगे, तो आपको लेना है यही दवा, ठीक है, यानी onosmodium दवा। तो ध्यान दीजिए किन लक्षण में लेंगे, रोगी को हर समय यौन उत्तेजना होती रहती है, रोगी का वीर्य संभोग क्रिया से समय बहुत जल्द निकल जाता है, रोगी को दिमागी नपुंसकता हो जाती है, वह हर समय सोचता रहता है कि मेरे अंदर कोई कमी है, इस कारण मैं संभोग क्रिया में सफल नहीं हो सकता। संभोग क्रिया के समय रोगी के लिंग में उत्तेजना नहीं हो पाती है, ऐसे अगर आपके अंदर लक्षण है तो आप onosmodium औषधि का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम है, हल्की सी प्रॉब्लम है, ठीक है, यानी आप संभोग आधे घंटे से कम समय तक कर पा रहे हैं, तो आप onosmodium 200 पोटेंसी में जर्मनी की दवा यूज करें, क्योंकि वो ब्रांडेड होती है, उसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। जर्मनी की दवा, डॉक्टर रिकवेग की दवा यूज करिए 200 में, दिन पाँच बूंद दिन में तीन बार आपको यूज करना है, ठीक है। फिर से सुनिए, onosmodium 200 की दवा आपको लेना है, किसी भी कंपनी की भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको अगर 200 में ले रहे हैं पाँच से छः बूंद यूज करना है। थर्टी पोटेंसी में कम प्रॉब्लम है, आप दस मिनट में ही आपका वीर निकल जाता है, तो आप 200 यूज करिए, ज़्यादा बेटर होगा। 200 यूज करिए और दिन में तीन बार यूज करिए, ठीक है, पाँच से सात बूंद यूज करिए, खाली पेट यूज करेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। दोस्तों, अगर आपके अंदर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।